हेलो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हम लोगों ने देखा कि कनिष्का ने 78 एडी से 120 एडी तक रूल किया, बट ये कुषाण एम्पायर के फाउंडर नहीं थे। कुषाण एम्पायर को फाउंड किया था 50 एडी में काजुला कैडफाइसेस ने और इनके बाद वीमा कैडफाइसेस ने 78 एडी तक रूल किया। और इनफैक्ट कनिष्का के रूल के बाद इनके सक्सेसर्स ने कुषाण एम्पायर को लगभग 150 सालों तक कंटिन्यू किया। कनिष्का के इमीडिएट सक्सेसर थे हुविष्का। हुविष्का कनिष्का के बेटे थे और इनके रूल के दौरान कुषाण एम्पायर का टेरिटोरियल एरिया इंटैक्ट रहा, ना उसमें कोई भी नई टेरिटरी ऐड हुई और ना ही एग्जिस्टिंग टेरिटरीज में से कोई टेरिटरी लूज हुई। और कुषाण एम्पायर के लास्ट रूलर थे वासुदेव, जिनके रूल के दौरान कुषाण एम्पायर पूरी तरह से डिसइंटीग्रेट हो गया और इस तरह कुषाण एम्पायर पर ताला लग गया। और इसके बाद शुरू हुआ वो पीरियड जिसे इंडिया की हिस्ट्री में गोल्डन एज कहा जाता है। ये पीरियड है फोर्थ सेंचुरी एडी से फिफ्थ सेंचुरी एडी तक का। एक्चुअली इस पीरियड को Gupta Period भी कहा जाता है और ये पीरियड कुषाण एम्पायर के डिसइंटीग्रेट होने के इमीडिएट बाद शुरू नहीं हुआ था। बीच में आप एक गैप को भी देख सकते हैं, इसे आप पीरियड ऑफ केओस के रूप में देख सकते हैं, जहां पर कोई भी सेंट्रलाइज पावर इंडिया में रूल नहीं कर रही थी। इसी तरह फिफ्थ सेंचुरी के बाद भी इसी तरह का एक पीरियड देखने को मिला। बट आज की इस वीडियो में हम लोग इस पीरियड पर फोकस कर रहे हैं जिसे इंडिया की गोल्डन एज कहा जाता है। इस पीरियड के दौरान इंडिया के पास ग्रेट वेल्थ थी, वर्ल्ड की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ थी और इसी के साथ साथ peace, prosperity, law and order था। और यही वो पीरियड था जब इंडिया की आर्ट, आर्किटेक्चर और साइंस ने कई नई ऊंचाइयों को छुआ था। इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आगे की वीडियोस में डिटेल में चर्चा करेंगे, बट अभी के लिए ये जानना ज़रूरी है कि ये वो पीरियड था जब रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर जैसे बड़े एम्पायर्स हमारे साथ ट्रेड करना चाहते थे, चाइनीज़ हमसे लर्न करना चाहते थे, साउथ ईस्ट एशियंस हमारे जैसा बनना चाहते थे और बड़े-बड़े ट्रेवलर्स के लिए हम लोग एक अट्रैक्टिव प्लेस हुआ करते थे। तो चलिए Gupta Period की डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। 240 एडी में श्री गुप्ता ने गुप्ता डायनेस्टी को फाउंड किया। इन्होंने 240 एडी से 280 तक रूल किया। इनके बाद इनके बेटे घटोत्कच का रूल शुरू हुआ और इन्होंने 280 एडी से 320 तक रूल किया। बट ये कोई बड़े राजा नहीं थे, ये मगध के एक स्मॉल किंगडम के रूलर हुआ करते थे। और अगर आप टाइमलाइन पर गौर करें तो आप देख सकते हैं कि 50 एडी से 270 एडी तक का जो ये पीरियड है, ये वो पीरियड है जब कुषाण एम्पायर का रूल हुआ करता था। तो ये संभव है कि गुप्ता डायनेस्टी के ये दो रूलर्स कुषाण एम्पायर के मात्र एक फ्यूडेटरी हों, यानी कुषाण एम्पायर के सबॉर्डिनेट्स हों। इसीलिए इन्होंने टाइटल्स भी छोटे-मोटे ही लिए। फॉर एग्जाम्पल, इन्होंने अपने आप को टाइटल दिया महाराजा का। तो ये तो बात हुई 320 एडी तक की। इनके बाद घटोत्कच के बेटे चंद्रगुप्त द फर्स्ट ने राजपाट संभाला और इनका रूल मात्र 10 साल चला, 320 एडी से 330 एडी तक। इन्होंने अपनी पोजीशन को इम्प्रूव करने के लिए लिच्छवीज के साथ एक मैट्रिमोनियल अलायंस बनाया, जहां पर इन्होंने प्रेस्टिजियस लिच्छवी किंगडम की प्रिंसेस कुमार देवी के साथ शादी कर ली।
और इसका बेनिफिट चंद्रगुप्त द फर्स्ट को ये हुआ कि इससे गुप्ताज की पावर और प्रेस्टीज में काफ़ी इजाफा हुआ। और इसी के चलते इन्होंने कुछ कॉइन्स मिंट करवाए, जिन्हें Kumar Devi type of coins कहा जाता है, क्योंकि इन कॉइन्स पर इन्होंने प्रिंसेस कुमार देवी का नाम इंस्क्राइब किया हुआ था। चंद्रगुप्त द फर्स्ट ने अपनी टेरिटोरियल एरिया और अपनी प्रेस्टीज को बढ़ाने के लिए मैट्रिमोनियल अलायंस के साथ साथ कुछ वार कॉन्क्वेस्ट भी किए थे। और अब इनका टेरिटोरियल एरिया मगध तक सीमित नहीं था। अब इनके टेरिटोरियल एरिया में मगध के अलावा ईस्टर्न यूपी के भी कुछ पार्ट शामिल हो गए थे, जैसे कि साकेत और प्रयाग। प्रयाग वही जगह है जिसे बाद में इलाहाबाद कहा गया। और इस टेरिटोरियल एक्सपेंशन के बाद इन्होंने अपने आप को टाइटल दिया महाराजा धीराज, जिसका मतलब होता है ग्रेट किंग्स ऑफ किंग्स, यानी महान राजाओं का राजा। तो ये गुप्ता एम्पायर की एक इंट्रोडक्टरी वीडियो थी। आने वाली वीडियोस में हम लोग Gupta Period को और डिटेल में कवर करेंगे। Ancient History को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.